हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोग का मोस्ट अवेटेड नोटिफिकेशन तो आ चुका है, बट इसमें बहुत सारी खामियां हैं जिसे साफ साफ पता चलता है कि सरकार ये वैकेंसी कराना नहीं चाहती है। ठीक है, अब बहुत से लोग मुझे गाली देंगे, कहेंगे हमेशा नेगेटिविटी फैलाता है। तो फ्रेंड्स, मैं क्या करूं, जब मुझे नेगेटिव अपडेट मिलेगा तो मैं नेगेटिव अपडेट ही दूंगा। ठीक है, आपका काम गालियाँ देना है, मेरा काम है सही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाना। तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप लोग गालियाँ देते रहिए, मैं सही इन्फॉर्मेशन ही आपको दूंगा। यहाँ पे क्या हो रहा है फ्रेंड्स, सरकार का असली चेहरा सामने आ चुका है, ये वैकेंसी कंप्लीट नहीं होने वाली है। ठीक है, मैं बता दूं, हो सकता है इसका ऑनलाइन जो फॉर्म है वही स्टार्ट ना हो पाए, या फिर अगर वो स्टार्ट हो जाए तो एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा, अगर एग्ज़ाम हो गया तो उसके आगे प्रोसेस नहीं बढ़ पाएगा। कहीं ना कहीं वैकेंसी फंसनी है, वैकेंसी कैंसिल होनी है, तय है। इसका नोटिफिकेशन दोबारा आएगा, ये भी तय है। ठीक है, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ फ्रेंड्स, ये वैकेंसी फंसने वाली, इसके बहुत सारे ऐसे इशू हैं जो फंसा देंगे इस वैकेंसी को। आरक्षण का मामला है, एज का मामला है, और भी दो चार ऐसे मामले हैं जो आप देखेंगे कि ये वैकेंसी पूरी तरह से फंसने वाली है। ये महज क्या है, एक दिखावा है, एक पैसा ऐंठने का तरीका है। लोग फॉर्म भरवा देते हैं, पैसा ऐंठ लेते हैं, फिर पैसा वापस नहीं करते हैं फॉर्म कैंसिल करने के बाद। ठीक है, अभी आपको मालूम होगा चकबंदी लेखपाल की भर्ती आई दो हज़ार उन्नीस में और दो हज़ार अठारह अठारह में शायद आई थी। ठीक है, उसका फॉर्म भरवा लिया गया, बहुत से कैंडिडेट्स अप्लाई कर दिए। ठीक है, वहाँ भी आरक्षण का इशू था, फॉर्म कैंसिल कर दिया गया, पैसा वापस किसी का नहीं हुआ। तो ऐसे यहाँ पे भी होने वाला है। यहाँ भी बहुत से लोग कह रहे थे कि 2019 की वैकेंसी, 2019 की वैकेंसी, 2019 का डिस्काउंट होगा। मैं बोल रहा था कि फ्रेंड्स, आपके नज़र में 2019 की वैकेंसी है, ये वैकेंसी 2021 में आएगी, 2021 से ही ये डिस्काउंट होगा। ठीक है, भले बाद में आप कोर्ट केस से जीत जाएँ, अपना एज रिलैक्सेशन ले ले, जैसा कि कांस्टेबल में ले लिए थे, तो वो हो सकता है, बट नोटिफिकेशन में 21 ही लिखने का ज़्यादा चांसेस है। ठीक है, तो मैं अब दिखाता हूँ पूरा नोटिस में क्या कहना चाहता हूँ, किस बेस पे मतलब मैं कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट ये भर्ती कराना चाहती नहीं है। ठीक है, आप खुद देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात है, मैं ज़्यादा नहीं पढ़ूंगा। यहाँ पे देखिए डेट मेंशन नहीं किया गया, फरवरी दो हज़ार इक्कीस लिखा। चलिए डेट नहीं मेंशन कोई दिक्कत नहीं है, उसे जो कि पेन से लिखा जाता है लास्ट में जब उसे पब्लिश किया जाता है। तो आगे क्या है, यहाँ आरक्षण इशू देख लीजिए, अनारक्षित में परसेंटेज नहीं शो किया गया है, ई डब्ल्यू एस में टेन परसेंट है और ओ बी सी में ट्वेंटी सेवन परसेंट है, अनुसूचित जाति में यानी एस सी में ट्वेंटी वन परसेंट है, जो कितना होता है फ्रेंड्स, फिफ्टीन परसेंट होता है, यानी कि सिक्स परसेंट इसको इंक्रीज़ कर दिया गया है। ठीक है, अब कहाँ से इंक्रीज़ हुआ ये देखते हैं। एस टी में टू परसेंट है, जो होता है कितना, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव इसका दिया गया है। अब बचता है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, वो कहाँ से आया होगा, तो आप देख रहे हैं ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी तो ठीक ठाक है, और you are कहीं मेंशन नहीं किया है, यानी you are का zero point five percent S C में इंक्लूड कर दिया गया है। तो अब इसे वोट बैंक कहा जाए या फिर कुछ भी कहा जाए, ये क्यों कहा किया गया, कैसे किया गया, मुझे नहीं मालूम है। ठीक है, या फिर नोटिफिकेशन तैयार करने वाले ध्यान नहीं दिए कि रिजर्वेशन होता क्या है, कैसे फॉलो किया जाता है।
एससी का 21 परसेंट नहीं होता है, ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट में, ना ही स्टेट गवर्नमेंट में। एससी का 15 परसेंट होता है, एसटी का जो होता है 7.5 परसेंट होता है, ठीक है, और ओबीसी का 27 परसेंट होता है, ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट होता है, और जो यूआर बच जाता है उसका 40.5 परसेंट होता है। तो यूआर में सभी लोग आ जाते हैं, यूआर में जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स भी फाइट कर सकते हैं, ओबीसी वाले फाइट कर सकते हैं, एससी वाले भी कर सकते हैं, एसटी वाले भी कर सकते हैं। तो यहाँ रिजर्वेशन रूल फॉलो नहीं किया गया है। पहला मामला तो यही है भर्ती कोर्ट में जाने की, फंसने की। और भी मैं दिखाता हूँ एक एक इशू आगे क्या है। बाकी ये जो आपका क्षैतिज आरक्षण है इसमें कोई इशू नहीं है, सही है, बट ये भी क्या है, अभी मामला कोर्ट में विचाराधीन है, यहाँ से भी मामला फंस सकता है, ठीक है। डीएफएफ का टू परसेंट है और एक्स सर्विसमैन का फाइव परसेंट है, ठीक है, और आपका वुमेंस का यानी फीमेल का जो है आपका ट्वेंटी परसेंट है, ये ठीक है, ये ऐसा है रूल, ठीक है, लेकिन फंस सकता है। आगे क्या है, यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया, यहाँ पे कितना कितना परसेंट दिया गया नहीं मालूम, यहाँ भी शायद वही रूल फॉलो किया गया होगा, भले परसेंटेज में शो नहीं किया गया प्लाटून कमांडर पीएससी में, ठीक है। तो बाकी ये सब तो वैसे ही है। यहाँ भी देखिए आपका अग्निशमन वाले में भी नहीं शो किया गया है। आगे देख लेते हैं, बहुत शॉर्ट में कर रहा हूँ, वीडियो बहुत लंबा ना हो ताकि आप लोगों को समझ में आ सके मैं क्या कह रहा हूँ, फालतू वीडियो में लंबा नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है। हाँ, आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इसको हाईलाइट किया गया है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए दो प्रतिशत तथा भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच प्रतिशत, ठीक है, यानी dependent of freedom fighter DFF जो होते हैं उनका दो प्रतिशत और एक्स सर्विसमैन का फाइव परसेंट जो है, तथा महिला अभ्यर्थियों को बीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण उत्तर प्रदेश शासन के कार्मिक विभाग द्वारा समय समय पर जारी शासनादेशों, अद्यतन शासनादेश उत्तर प्रदेश शासन के कार्मिक अनुभाग दो के आदेश संख्या उनतालीस रीट का दो दो हज़ार उन्नीस दिनांक छब्बीस जून दो हज़ार उन्नीस में दी गई व्यवस्था एवं इस संबंध में माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा विशेष अनुज्ञा याचिका सिविल संख्या तेईस दो सौ तेईस दो हज़ार अठारह सौरभ यादव एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य में विचारित प्रकीर्ण प्रार्थना पत्र संख्या छब्बीस सौ इकतालीस ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस तथा रीट याचिका सी संख्या दो सैंतीस ऑब्लिक दो हज़ार बीस में प्रदत्त व्यवस्था के अनुसार क्षैतिज आरक्षण लागू किया जाएगा। यानी कि ये भी मामला भी कोर्ट में है, ठीक है, इस पर भी कुछ भी हो सकता है, अप डाउन हो सकता है। महिलाएं केवल उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस के पद हेतु ही आवेदन कर सकती हैं। फिर आगे देखिए क्या लिखा हुआ फ्रेंड्स, गवर्नमेंट खुद कह रही है कि वैकेंसी कंप्लीट होने वाली नहीं है, आप खुद देख लीजिए। प्रथम परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित हो सकती है। प्रथम परीक्षा के पूर्व यानी रिटन एग्जाम से पहले ही, यानी कि ये कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन दे सकते हैं, मतलब नोटिफिकेशन दे दिए हैं, फॉर्म ऑनलाइन करा सकते हैं, बट प्रथम परीक्षा के पूर्व क्या करेंगे ये आप नहीं जानते। ऐसा कहीं भी किसी वैकेंसी के नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं रहता है कि आप प्रथम परीक्षा के पूर्व पूर्व ही वैकेंसी घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। उसमें लिखा रहता है कि वैकेंसी किसी भी समय घटाई या बढ़ाई जा सकती है। नॉर्मली हर जगह लिखा जा सकता है, लिखा जाता है ताकि कोर्ट में इस पर मामला ना जाए, वैकेंसी घटती बढ़ती है तो ठीक है। इसमें डायरेक्टली लिखा है कि प्रथम परीक्षा से पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित हो सकती है तथा यह भर्ती किसी भी समय या भर्ती के किसी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त की जा सकती है, जो कहीं नहीं मेंशन रहता किसी नोटिफिकेशन में। इसे मेंशन किया गया साफ साफ, कभी भी इसे निरस्त किया जा सकता है, आपका पैसा लूटा जा सकता है, गवर्नमेंट खजाने में आपका पैसा जा सकता है और पैसा आपका वापस नहीं मिल सकता है, क्योंकि ऐसे बहुत सी वैकेंसी हैं जो कैंसिल हो चुकी हैं और पैसे वापस नहीं आए हैं, ये आपको खुद मालूम होंगे, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट में भी, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी। आगे क्या लिखा हुआ है, उप निरीक्षक नागरिक पुलिस प्लाटून कमांडर पीएससी एवं अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के पद पर चयन अभ्यर्थी के लिखित परीक्षा में प्राप्त प्रसामान्यीकृत अंकों के श्रेष्ठता क्रम एवं उसके आवेदन पत्र में अंकित प्रथम, द्वितीय, तृतीय वरीयता क्रम ऑर्डर प्रेफरेंस के आधार पर किया जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि आपका जो नॉर्मलाइज स्कोर होगा और आपका जो प्रेफरेंस होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको पोस्ट अलॉट किया जाएगा। अब देखिए क्या लिखा है, आवे-, ऑनलाइन आवेदन की समय सारणी। आवेदन प्रारंभ होने की तिथि एक अप्रैल, यानी फुल डे, मूर्ख दिवस। तो आपको मूर्ख बनाने की प्लानिंग अभी से हो जा रही है, पच्चीस फरवरी को ही हो जा रही है। आवेदन शुल्क जमा करने में आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि तीस अप्रैल रात्रि बारह बजे तक, ठीक है। तो देखिए ये एक महीना कैसा होता है, फॉर्म आता है, मतलब फॉर्म ऑनलाइन होता भी है कि नहीं होता है, क्योंकि ऐसा डेट एक बार बहुत पहले भी दिया जा चुका था जब बोला गया था पंद्रह सितंबर को आपका आ जाएगा मिनिस्ट्रियल का नोटिफिकेशन और अट्ठारह सितंबर को आपका ये ऑनलाइन हो जाएगा आपका नॉर्मल यूपीएसआई, लेकिन दोनों नहीं हुआ, ठीक है। सब कुछ सामने है आपके, तो मैं तब भी बोल रहा था कि नहीं हो पाएगा, अब भी बोल रहा हूँ नहीं हो पाएगा, ठीक है। आपको हो सकता है मैं, मैं निगेटिविटी फैला रहा हूँ आपकी नज़र में, लेकिन जो सच है वही सच है फ्रेंड्स, ठीक है। मैं चेंज नहीं करने वाला हूँ। मुझे व्यूवर्स का लाइक और कमेंट नहीं चाहिए, फालतू सब्सक्राइबर्स नहीं चाहिए, जो सच है वही मैं बोलूँगा, डंके की चोट पर से कुछ भी हो जाए, ठीक है। बाकी गाली देने वाले गाली देते रहेंगे, मुझे इफेक्ट नहीं पड़ता है। आगे क्या लिखा है, आवेदन शुल्क। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए सभी अभ्यर्थियों हेतु आवेदन शुल्क चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है। यहाँ पे एस सी एस टी को आवेदन शुल्क में छूट नहीं दिया गया है, तो शायद यूपीपी में ऐसा होता ही है कि इसमें सारे कैटेगरी का सेम रहता है, ठीक है। यहाँ भी मामला कोर्ट में जा सकता है, लेकिन ये शायद पिछली बार भी हुआ था कि एस सी एस टी को कोई छूट नहीं दिया गया। चलिए नॉर्मल इशू हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे क्या है, ये क्वालिफिकेशन वगैरह दिया हुआ है, ठीक है। और मैं पहले ही बताया था फ्रेंड्स आपको कि अपीयर्ड जो अपीयरिंग कैंडिडेट्स होते हैं वो एलिजिबल नहीं होते किसी भी वैकेंसी के लिए, बहुत बड़े पोस्ट को छोड़ करके। अभी आज ही एक लोग का कमेंट आया तो पूछ रहे थे, मैं बोला था कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं होते, वो शायद इलाहाबाद हाईकोर्ट की बात कर रहे थे आर ओ एयर वैकेंसी में, तो मैं वहाँ बोला कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं होते, तो यहाँ भी ऐसा साफ साफ लिखा हुआ है अपीयरिंग कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं होंगे, उन्हें फॉर्म भरने से पहले उनके पास मार्कशीट उनका होना चाहिए, उसका उस मतलब एग्जाम का फाइनल एग्जाम का होना ही चाहिए। यानी कि अगर तीस अप्रैल लास्ट डेट है तो तीस अप्रैल से पहले आपका मार्कशीट आ जाना चाहिए, तभी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। और बाकी जो भी आपका डिटेल वगैरह दे रहे हैं वो आपकी जिम्मेदारी होगी जो भी आप दे रहे हैं। फिर अधिमानी अर्हताएं मिलनी फ्रेंड्स, यहाँ पे अधिमानी अर्हता में क्या है, आपको कोई मार्क्स नहीं मिल रहा है, कुछ एक्स्ट्रा आपको नहीं मिलेगा परसेंटेज, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, अगर दो कैंडिडेट्स एक साथ सेम कट ऑफ पे आते हैं तो पहले जो अधिमानी अर्हता वाले उनको प्रीफर किया जाएगा। अधिमानी अर्हता में क्या क्या है, जिसके पास ओ लेवल सर्टिफिकेट है उसे दिया जाएगा अधिमानी अर्हता, या फिर जो प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष तक की सेवा किया उसको दिया जाएगा, फिर राष्ट्रीय कैडेट कोर में बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया है उसको दिया जाएगा, ठीक है। फिर आयु देख लीजिए फ्रेंड्स, जिसका इशू बहुत दिन चल रहा था, मैं बोल रहा था, उसको मुझे गाली दे रहे थे, कह रहे थे नहीं ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं, ये होगा वो होगा, तो फ्रेंड्स अब सब कुछ आपके सामने है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा छूट नहीं मिलेगा, छूट तो आपको मिलेगा बट कोर्ट के थ्रू मिलेगा, ये कंफर्म है, ठीक है। भर्ती के लिए ये आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने दिनांक एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को इक्कीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और अट्ठाईस वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण न की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दिनांक एक जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से पूर्व तथा दिनांक एक जुलाई दो हज़ार के पश्चात न हुआ हो।
यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे से पहले वाले गए, पाँच साल भर्ती सरकार लटका रही है और उसका खामियाजा कौन भुगत रहा है, बेरोजगार भुगत रहा है। तो ऐसे लोग रोजगार देना चाहते हैं, पहले भर्ती लटकाते हैं, फिर कहेंगे आपका एज ओवर हो गया, और कुछ लोग इस पर पॉलिटिक्स करेंगे कि तुम भर्ती के लायक ही नहीं तो तुम क्या जानो, ठीक है। पॉलिटिक्स करने वाले पॉलिटिक्स ही करते रह जाएंगे, नेताओं की गुलामी करते रह जाएंगे, ठीक है। वैसे मेरा पूरा देश नेताओं का गुलाम है, उसमें कुछ कहने की जरूरत नहीं है, हम आप भी इंडायरेक्टली कहीं ना कहीं हैं ही, ठीक है। और जो ऑफिसर्स बनते हैं, I S I P S होते हैं, वो भी नेताओं की गुलामी ही करते हैं, क्योंकि अगर गुलामी नहीं करते तो ऐसे नोटिफिकेशन नहीं आते यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे फिर क्या दिया है, चरित्र दिया है तो नॉर्मल होता है, ठीक है। शारीरिक स्वस्थता वो भी नॉर्मल है, वैवाहिक परिस्थिति भी नॉर्मल है। भर्ती की प्रक्रिया लिखा हुआ है दो हज़ार पंद्रह नियमावली के तहत होगा, थोड़ा सा उसमें कुछ इंप्रूवमेंट किया गया दो हज़ार बीस में, उसको ऐड किया गया। मतलब पहले क्या था कि सारे चारों सब्जेक्ट जो होते हैं अलग अलग, उसमें पचास परसेंट होने चाहिए और टोटल भी पचास परसेंट होना चाहिए, लेकिन नॉर्मलाइज स्कोर में बात हो रहा है फ्रेंड्स, आपका रॉ स्कोर का बात नहीं हो रहा है। अब क्या किया गया है, जो चार सब्जेक्ट अलग अलग है उसमें थर्टी फाइव परसेंट इक्वल होना चाहिए, ओवरऑल केवल फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, और सभी में नॉर्मलाइज स्कोर का ही बात हो रहा है। तो चार सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, चार सौ अंक के देख लेते हैं। सौ अंक का हिंदी होता है, सौ अंक आपका मूल विधि संविधान वगैरह हो जाएगा, सौ अंक का संख्यात्मक मा-, मानसिक योग्यता हो जाएगी, मैथ्स हो जाएगा, सौ अंक आपका रीजनिंग वगैरह हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं चार सौ अंक के चार पेपर हो जा रहे हैं, मतलब चारों एक ही में रहते हैं, वो दो घंटे का पेपर होगा, एक सौ बीस मिनट का, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आपका जो मतलब ऑनलाइन एग्ज़ाम है वो एक दिन के एक से अधिक शिफ्ट में हो सकता है या फिर एक दिन से अधिक शिफ्ट में भी हो सकता है, यानी कि एक दिन में तीन शिफ्ट में एग्जाम या दो शिफ्ट में एग्जाम खत्म किया जा सकता है, या फिर दो दिन में भी एग्जाम जा सकता है, दो दो शिफ्ट तीन शिफ्ट करके चार दिन में जा सकता है। वैसे नॉर्मली मैं बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ कम से कम बीस लाख फॉर्म पड़ने वाले हैं, चाहे कितना भी इसमें प्रॉब्लम है, फॉर्म डालेंगे जो बेरोजगार है, डालना तय है, ठीक है। लेकिन क्या होगा, एग्जाम एक दिन में कंप्लीट नहीं होगा, ना ही दो दिन कंप्लीट होगा, कम से कम दस दिन तो लग ही जाएगा एग्जाम कंप्लीट होने में, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए प्रतिशतता वगैरह दिया जो मैं पहले आपको बता दिया हूँ, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है। पाठ्यक्रम वगैरह बाद में दिया गया है, वो देख लीजिएगा। आगे क्या लिखा हुआ है, अगर कोई क्वेश्चन वगैरह रॉन्ग रहता है, उसका एक से अधिक विकल्प सही होते हैं, तो वो क्या होगा, उस क्वेश्चन को निरस्त कर जाएगा। बाकी जो मामला है कोर्ट में उसके अकॉर्डिंग, मतलब जो ऑर्डर आया था उसके अकॉर्डिंग उसके, अ, मार्किंग की जाएगी। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, शारीरिक मानक परीक्षा उसके बाद हो जाएगा। तो उसमें क्या दिया हुआ है, नॉर्मल हाइट 168 होता है जनरल ओबीसी एससी का, और एसटी का जो होता है 160 होता है। और अगर हम सीने की बात करें तो फिर बिना फुलाए 79 होता है सेंटीमीटर और फुलाने पे 84 सेंटीमीटर होता है। और एसटी का बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिना फुलाए 77 और फुलाने पे 82 हो जाएगा, और न्यूनतम 5 सेंटीमीटर का सीना फुलाव होना ही चाहिए, ठीक है। आगे क्या है, महिलाओं के लिए देख लेते हैं। यहाँ पे इनका जो नॉर्मल हाइट है जनरल ओबीसी एससी का 152 सेंटीमीटर है और एसटी के लिए 147 सेंटीमीटर है। और इनके वजन का भी काउंट किया जाता है, वजन 40 केजी मिनिमम होना ही चाहिए। मेल में चेस्ट काउंट किया जाता है, देखा जाता है, और फीमेल में, अ, वेट देखा जाता है। फिर इसके बाद क्या है फ्रेंड्स, शारीरिक दक्षता परीक्षा नॉर्मली आप लोग जानते हैं चार पॉइंट आठ किमी का जो होता है दौड़ होता है अट्ठाईस मिनट में पुरुष के लिए, महिला के लिए दो दशमलव चार किमी का होता है आपका सोलह मिनट में, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है। आगे क्या है, चयन प्रक्रिया तथा अंतिम श्रेष्ठता श्री-, अ, सूची जो, तो आप मान लीजिए रिटर्न होगा, फिर फिजिकल होगा, फिर उसका मेडिकल होगा, तो उसके बाद आ जाएगा। फिर यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड्स चिकित्सा परीक्षा दिया जो मैं बोल रहा हूँ, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आरक्षण का इशू साफ साफ दिख रहा है। फिर वही चीज़, इतनी प्रतिशतता नहीं होती है जो यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। ये देखिए मामला कैसे फंसेगा आप खुद सोच सकते हैं। अब आगे क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे चिकित्सा परीक्षा वही चीज़ है, वही रिपीट हो गया शायद ये पेज, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स क्या हो रहा है। आप बाकी जो अदर वो हैं, मान लीजिए उनका तो वो सेम है, जैसे कि डीएफएफ का है और एक्स सर्विसमैन और महिला यानी फीमेल का है। यहाँ कोई इशू नहीं, लेकिन ये मामला ऑलरेडी कोर्ट में है और फिर ये कोर्ट में जाने वाला है। अभी आप देखते रहिए क्या क्या हो रहा है। तो मैं शॉर्ट में समझा दी हूँ सब कुछ कि वैकेंसी में कितनी सारी प्रॉब्लम्स, नोटिफिकेशन कितनी सारी प्रॉब्लम्स हैं। अभी मुझे उम्मीद नहीं है कि एक अप्रैल से आपका फॉर्म ऑनलाइन हो भी जाएगा, क्योंकि इससे पहले भी सितंबर में बोला जा चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग समझ सकते हैं, बाकी मैं क्या कहूँ क्या ना कहूँ, आप लोग खुद समझदार हैं। फॉर्म आपको ऑनलाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए ये आपकी मर्जी है। मैं आपको ना ही फोर्स करूँगा ना ही सजेस्ट करूँगा, नहीं तो उस लोग गाली देंगे इस बात पे भी, ठीक है। आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, अगर आपको कुछ अपडेट चाहिए, फ्री में मटेरियल चाहिए, स्टडी मटेरियल, तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप मुझे फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर भी फॉलो कर सकते हैं, इन सभी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फॉलो करने से ये फायदा होता है फ्रेंड्स, अगर फॉलो करने के बाद आप मुझे डीएम करते हैं, मैसेज करते हैं, तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई कर पाता हूँ, क्योंकि अगर बिना फॉलो के आप मैसेज करते हैं तो आपका मैसेज स्पैम में चला जाता है, मैं आपका मैसेज देख नहीं पाता हूँ। तो फ्रेंड्स इसलिए मैं कहता हूँ आपको फॉलो करने के लिए। बाकी चैनल सब्सक्राइब करना, अनसब्सक्राइब करना आपके हाथ में है, वीडियो लाइक करना, डिसलाइक करना ये भी आपके हाथ में है। आपको अगर पसंद आएगा तो लाइक करेंगे, चैनल पसंद आएगा तो सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। मैं कभी किसी को फोर्स नहीं करता हूँ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बातों को समझ गए होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। इस नोटिफिकेशन में बहुत सारी खामियाँ हैं जो डायरेक्ट इंगित करती हैं कि वैकेंसी कहीं ना कहीं जाके फंस जाएगी हर हाल में। इसे जानबूझ के ऐसा बनाया गया है कि केवल पैसा लूटा जाए, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। ये लोग पैसा लूटने के अलावा और कुछ नहीं कर रहे हैं। आप जान रहे हैं ऐसी बहुत सारी वैकेंसी जो है कैंसिल हुई हैं और केवल पैसा लूटने के लिए ही मतलब नोटिफिकेशन लाया गया है। तो यहाँ भी यही चीज़ हो रहा है फ्रेंड्स, आप सोच सकते हैं। तो वैकेंसी हमको नहीं लगता है कि कहीं भी कंप्लीट हो पाएगी, फॉर्म ऑनलाइन हो जाए यही बड़ी बात है। मुझे तो उम्मीद इसका भी नहीं लग रहा फॉर्म ऑनलाइन हो पाएगा, क्योंकि एज वाला इशू सबसे पहले आएगा और रिजर्वेशन वाला इशू सबसे पहले आएगा, ठीक है। उसके बाद जो इशू आएगा वो अलग आएगा, आप देखते जाएंगे इशू बढ़ते जाएगा और ये लोग भर्ती लटका देंगे और फिर बाकी कुछ होने वाला नहीं है, फिर भर्ती लटक जाएगी। फिर आप जान रहे हैं उसके बाद इलेक्शन आ जाएगा, फिर कहेंगे मेरी गलती नहीं है, कोर्ट ने भर्ती को फंसा दिया, मैं क्या करूं, मैं तो नोटिफिकेशन लाया था। लेकिन उसमें कोर्ट की कहाँ गलती है, गलत तो नोटिफिकेशन आप बना रहे हो, तो कोर्ट तो बोलेगा ही बोलेगा। जब किसी का अधिकारों का हनन होगा तो कुछ भी आप गलत डालोगे तो कोर्ट तो बोलेगा ही बोलेगा, बच्चे कोर्ट तो जाएंगे ही जाएंगे। तो ये आपकी गलती है कि आप कैसा नोटिफिकेशन बना रहे हो, सब कुछ क्यों रूल फॉलो नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। आप लोग अप्लाई करना है तो कर सकते हैं, नहीं करना नहीं करें, कोई इशू नहीं है, मैं उसमें कुछ बोलने वाला नहीं हूँ। तो अभी के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद, जय भारत।